अगर आज की तारीख में किसी देश की गर्णा उसके हथियारों के बल पर की जाए और कहा जाए कि ये फलादेश दक्षडेश्या का सबसे ताकतवर देश है तो कहना गलत नहीं होगा कि भारत दक्षडेश्या की एक उभरती हुई ताकत है अगर दक्षडेश्या में कुछ भी होता है तो इसके लिए भारत से बात करना या भारत की सहमती जरूरी होगी इसी वज़े से भारत अपनी ठाक को दिन पर दिन बढ़ाता जा रहा है पिछले दिनों समंदर में अपनी ताकत को बढ़ाते हुए भारत ने प्रोजेक्ट 75 के तहट आने वाली 6 पंडुब्यों में से चौथी स्कॉर्पियन श्रेणी की सबमरीन वेला को पानी में उतारा इसे मुंबाई स्थित मजगाव डॉक शिप बिल्डर्स लिमिटेड ने फ्रांस कंपनी मैसर्ज नेवल ग्रुप के सहयोग से भारत में ही नर्मित किया गया है वेला सबमरीन को एडवांस तकनीक और भविश के समंदर में खत्रों के आधार पर बनाए गया है जो नेवी की भावी ताकतों के लिए बनाई जाने वाली पंडुब्यों में से एक है वेला सबमरीन एक नूक्लियर सबमरीन ना होकर एक डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन है लेकिन फिर भी इसकी खूमिया एक से बढ़कर एक है अगर दुश्मन सामने आ जाए तो बच कर जाना मुश्किल ही नहीं नामुम्किन है तो आज हम फिर भारत की ताकत के नगीनों में एक आइनेस वेला के बारे में बताएंगे जिसे जानकर आप भी दंग रह जाएंगे प्रोजेक्ट 75 के तहत वेला स्कॉर्पियन श्रेणी की चौथी सबमरीन है ये प्रोजेक्ट 75 में मुख्य रूप से उन पंडूब्यों को रखा गया है जिनके जुडने से भारतिय नौसेना की ताकत में इजाफा होका ये योजना भारत ने फ्रांसीसी कमपनी के साथ मिलकर सन 2005 में बनाई थी प्रोजेक्ट 75 के तहत 6 पंडूब्यां हैं जिसमें वेला चौथी सबमरीन है इसमें पहले 3 पंडूब्यां INS कलवरी, INS खंडेरी और INS करंज भारतिय नौसेना में शामिल हो चुकी है इनके बारे में हमने पिछली रिपोर्ट में जानकारी भी आप तक पहुँचा दी है वेला के बाद INS वागीर और INS वागशीर पंडूब्यों पर भी काम जारी है सबमरीन वेला को मेक इन इंडिया और फ्रांस की ट्रांस्फर ओफ टेक्नोलोजी के तहत बनाय गया है भारत सरकार ने इस टेक्नोलोजी के लिए फ्रांस की कमपनी मेसेज नेवल ग्रूप के साथ साल 2005 में 3.5 बिलियन डॉलर के साथ सौधा किया था ताकत की बात की जाये तो युद्ध के समय वेला पंडुब्बी दूसरी पंडुब्ब्यों को तबाह कर आसानी से दुश्मन को चक्मा देकर सुरक्षित बाहर निकल सकती है इसके अलावा ये आधूनिक टेकनोलोजी की वज़े से दुश्मन को ढून कर सटीक निशाना लगा सकती है ये टॉर्पीडो और ट्यूब लॉंच्ट अंटी शिप मिसाल से हमला करने में भी माहिर है आयनेस वेला में आयनेस वेला स्टेल्थ और एर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन जैसी कई तरह की आधूनिक टक्नीक का इस्तमाल क्या गया है जिसकी वज़े से ये किसी भी रडार या खोजी यंत्र की पकड़ में नहीं आ सकती ये सबमरीन की सबसे बड़ी खासियत है सबमरीन वेला अत्यधिक गहराई के साथ साथ जमीनी हमले भी आसानी से कर सकती है सबमरीन हमलों को बड़े ही चुपचाप तरीके से अंजाम दे सकती है जिसकी दुश्मन को भनक तक नहीं लगती सब्मरीन वेला असानी से खूफिया जानकारी हासिल करने, माइन्स विछाने और एरिया सर्विलांस जैसी खूबियों से लेस है यहाँ पर कुछ एतिहासिक फैक्ट बताते चले कि आइनस वेला को 31 अगस्त 1973 में नौसेना में शामिल किया गया था और 25 जून 2010 में रिटायर कर दिया गया तो इस तरह आइनस वेला ने कुल 37 सालों तक भारत की सेवा की लेकिन अब 9 साल बाद फिर 2019 में इसे हाई टेकनोलोजी के सार एडवांस रूप में लॉंच किया गया है भारत की सेवा में फिर से शामिल कर लिया गया है तो आप समझ सकते हैं कि भारत की ताकत हवा से लेकर जमीन तक और जमीन से लेकर पानी तक क्या है अब दुश्मन भारत की तरफ आख उठा कर देखने से पहले 10 बार सोचेगा